आपाई ये पताए इसमीर भाई अभाई बताए महीं बोलतों बताए ये अवाल बाई बदात प्रियों हो गहां इन्यान नए वह बाहरा आ गया ना बताए अधर देगे आज इन चार्ड़ कर्यों ने चारी लिए ये केस्बूक से उगएं लेगे सब्सक्राइब निए तो उसंदों किसी में कुछ लिखा होता है किसी में कुछ लिखा होता है यह तो आपने देखा ही होगा तो उससे क्या हो गया है मतलब यह देखिए हैं लोग अगर आप अहले अधी से हैं तो इस चीज नहीं है मेरे साथ से नहीं वह तो बाद सही है फेस्बूक और वाट्शॉप इस पर मतलब कॉपी पेश करके लोगों को मतलब दलील देना यह तो मेरे भी चमच के बाहर है तो समन्हीं पाते ही हम पूझा नहीं करते हैं, अबना हम आप profoundखो इससो बीजा ओटा ओटाव़ियों卡 मेरे क्या लेना दना ठीक आप लोग इबादत कर रहे हों, आप ठीक है? तो इबादत मेरे बाई सिर्फ अल्ला की होती है न? आप पो इबादत नहीं होती जिए इससे वठाइए, कहों से आप मौलबिन बोल दी है? नई ये बोला नहीं जाता है यह जो इनसान का अमल होता है उससे थाबित होता है ये आप बहित समझे निए ऑप किया लोलग कि नभी निए परμा दिया पत्की कबरे मना कर दिया तो अगर को इनसान को कबरों पत्ता बना के ओस्यान कि मजार दर्गा ताहना बना कि πάज कि इसकी बादत इस्टाट कर दे तो फिर क्या होगा? मैंने देखिए यह सी तची यह पड़ी जरू है लेकि जिल्ड नंबर, सफा नंबर यह मैं आपको बताने हैं जिल्ड नंबर सफा नंबर की कोई बाती नहीं अल्ला के नभी ने खुद परमाया मैं पड़ता रहता हूँ लेकि मुझे याद मैं इतना ही रख पाता हूँ अल्ला के नभी ने फरमाया कि मुझे खौफ है कि मेरे जाने के बाद लोग मेरी भी कबरों को सजदा गाना बना लें, अबादत गाना बना लें तो अल्ला के नभी का इस चीज को समझे, इबादत गाना बना ले, क्या इसका कहने का मतलब है, कि लोग कहीं हमको पूजना इस्टाडना कर दें, तो तभी तो हम लोग कहते हैं कि बरेलवी लोग होते हैं कबर पुझे, इसलिए हम लोग मैं आम तोर पर हम लोग बोलते हैं, लेकिन वो लोग कहते हैं हम पूजा नी कर रहे हैं, अब इस जवाब इस नहीं समझ पारे हैं, इसको कमंद भी मत तब देखिए, चीजी वाद आपको देनी सब कीजों से निकल के आया है, भाई क्या हमारी निस भाई वो आएगा समझ में? भाई हम बरेलवी थे, फिर देवबंदी बने, फिर जमात में गए तो हम घाट-घाट का पानी हमने पी लिया, अलामदुल्ला, तो अगर आपको ऐसा लगता है, कि मजारों पर हम जा रहे हैं, हम सजदा कर रहे हैं, उसे मनत मांग रहे हैं, तो मतलब ये इबादत नहीं है, चर्ण? आपको बता रहे हैं, फिर दिजाते हैं, प्यारों धेजर, ब हम बरेलवी जो बह रहे हैं, हां ये बाकी जो नॉन मुस्लिम हैं, प्रीदों जयसे हिंदु हो गया इसाई हो गया सिख वह इसे भी जञानाफ़नोma हुए अगर वह किसी ने से तो वो अपने ही उम्मत के भाई से करते हैं, जिनको वो लोग आन तोर पर करते हैं वहाबी, अब वहाबी में कौन कौन उनके नजदिक आता है? एक आता है दिवबंदी, एक आता है एले हदीथ, ठीक? और इसको शॉर्ट फॉर्म में पहले भाई वो गाउं में लोग कहते थ लुट थे 24 नंबर, यहां आजिए पातिया दुरूद करने पार कर रहा है, यहाज से हो गया भाई, यह 24 नंबर हो गया, अब 24 नंबर के बारे में हम सुनते हैं, तो 24 नंबर क्या है? तो हमारे एक आलिमे दीन थे, उन्होंने बहुत अच्छा आंसर हमको दिया था, कि पहले तुम मेरे भी कोईला थे, अब तुम हो गए सोना, और कौन सा सोना? 24 करट सोना, अलहमदुल्लाः, इसलिए वो तुमको शॉर्ट पॉम में कहते हैं, 24 नंबर, तो अलहमदुल्लाः मुझे अच्छा लगा, मैंने का चलो भाई, ठीक है, यह तो तारीख हो रही है, हम तो लोगों से, भाई, हम कुछ कहते हैं, हम 24 नंबर हो गए है, आओ, अलहमदुल्लाः, भाई हम पहले कोईला थे, अब अलहमदुल्लाः सोना हो गए, गोल्ड हो गए, 24 करट गोल्ड, कहो हम को 24? ने, देखे, देखे, मैं बहुत भी निट चलाते हैं, मैं भी चलाता हूँ, ऐसी बात नहीं है, मैं बहुत मुनादर ओ इपिए, बहुत इबेट ओ कיא प neces भी च़िए से भी ऊता है। आप इसी फारत हैं, और ने देखे हैं, मैं एक हैं बहुत आघप्यू कहिए. यही तो फर्क है ना देखिए आपने देखा है मैंने फेज टू फेज बात की है इन दोनों में बहुत फर्क है और देखिए तभी कदर ऐसा होता है कि बरेज़ी और मेरे भाई देवबन्दियों का कोई मतलब भाई मानी उनका डिबेट हो गया या बरेज़ी और भाई एले के नभी ने पहले फर्मा दिया कि हो सकता है मेरे पास कोई दो लोग आएं उनमें इन्सान हत पे हो और भाई एक इनसान वो बातिल हो लेकिन जो भाई मरलब जो हग पे हो उसको जादा बात करना ना आता हो लेकिन जो बातिल हो उसको फड़ बात करना आता हो तो मैं दोनों के दलाए सुनके मैं बातिल के हग में फैसला कर दूँगा लेकिन याद रखना मैं उसके हातों में भाई मैं वो जहन्म की आग का एक ट पाएंगे और बीचारे हार जाएंगे और फैसला हो जाएगा बातिल के हक में लेकिन याद रखना वो बातिल जो है न वो इस दुनिया में तो जीत रहे हैं कि हम जीत गए लेकिन आकरत के एतबार से भाई वो बहुत नुक्सान में है तो अल्ला के नभी की बात को भी तो सुआनों ताला ने दे दिया लेकिन इल्म गैब नहीं था इल्म गैब एक पावर है जो सिफ अल्ला सुआनों ताला को है और कुरान की बेश्मार आईते हैं जिससे थाबित होता है कि इल्म गैब की पावर वो सिफ अल्ला को है हाँ अल्ला के नभी को भाई जो वो चुपी कि ड़ल्वी बाते थी उसको अलाध ने बता दिया अला तो खुझी कहता है कि मैंने अपने पसंदीदा अंबिया को अंदर की बात बता दी गैब पूरी दुनिया को उच्छे देख रहा है जिस आपनी हतेली के वो हदीश तो पढ़िये वो अल्ला सुबानो टाला उनके सामने सारी चीज़े पेश कर देता है जब लोग उनसे सवाल पूछते हैं ये बता हो वो बता हो तो अल्ला के नभी दम जोश में आ जाते हैं जलाल मे जिन लोग क्या करते हैं जो हादीस का जो मतन होता है उसको नहीं पढ़ते हैं उसको जो माना होता उसको गयान करते हैं कि यहजिए को । लीजे लीजे लेजिए लिए लेजे जी जी रुके हैं भाई आप आराम से लाइन पर लीजिए आपकी कॉल को पर रखा गया है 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 Your call has been put on hold. अबस्ति नाम जी आपका नाम? जी आपका नाम? मुहम्मद जुबैर है। मुहम्मद जुबैर साब हो सब खेरियत से हाँ? आपका नाम? जी आपका नाम? क्या मसला है आपका? मसला मेरा इतना है, हम यह चाहते हैं कि बरेलवी भाई हमारे तौबा कर लें और भाई किताबों सुनक को थाम लें ताकि भाई एहले हदीस और जो हमारे प्यारे भाई यह बरेलवी लो दोनों एक हो जाएं यह काहे के लिए एक दूसरे को पर भाई मतलब पथर मानना आपस में भाई कितना फसाद करना? अगर आप चाहितें कि आपस में एक्सिलाव ना हो जो खूरान और बाही अलाकि नभी की जो हदीस उसके दम खिलाफो शुबा का सूरज बाद मायगा हम तॉबा इंशाला आज करने को तैयार रहे है आप एक अकीदा एक अमल एक मसला तो बताईए जो एले अदीज आज की तारिक में भाई अमल करता हो और वो किताब उसन्नत से साबित ना हो एले अदीज पहले बात पी नहीं है कि अकाईद अमल की बात छोड़िये एंप की जैदा जी अकीदे पे बात कर लेजिए नहीं अकीदा पहले पहले बात कर दीजिए आप भाई हमारा अकीदा वही है जो हमारे प्यारे सहाबा इकराम का अकीदा था कि अल्ला सुभानो ताला एक है वाहिद है और अल्ला सुभानो ताला की जात में इबादात में और उसके जो असमावा सिफात हैं उसमें हम किसी को शरीक नहीं करते चाए वो नभी हो चाए ऑलिया हो चाए पीर बाबा हो ठीक और दूसरा अकीदा हम आपको बता दे रहे हैं अल्ला के नभी के तालुक से कि हमारा अकीदा ये है कि अल्ला के नभी ठीक वो अलहमदुल्ल्ला वो जिन्दा है आलम बर्जक में इस दुन्या से उनका इंतिकाल हो चुका है अल्ला के नभी की जो तालीम है जो Die अऽे आई अमुल्बजव में। अर ऑफिर लाजिम में वालब फर्ज है। निहीं अल्ला के नभी की टाइम पर ही दिन पूरा कंप्लीट हो गिया था। Allah के नभी ने सहामा एक्राम से पोचा फुद feedsे के अंदर जब लाकों के मेरे भाई साधात में लोग थे तो Allah के नभी ने पोचा, क्या मैंने तुम तक सारा दिन पोचा दिया? तो सहाबा ने का कि हां लग के रसूल आपने पहुचा दिया तो अल्ला के नभी ने आस्मान की उपर भाई शहादत की उंगली को उठा के कहा अल्लाहुमा अश्हद अल्लाहुमा अश्हद अल्लाहुमा अश्हद से जो मालब आप लोग ने सक दिन बना लिया और हम मुसको दीन नहीं मानते तो कौंटिर स्षी पीजह रही है नियु कुरान और हधीस sih ना वह तो भाई आ करी रहे कुरान और हदीस पे फर्क यह आता है कि बरेलगी एहले सुन्त है अपनी किताब गुन्यतुत तालबीन के जिल्द एक सफा नंबर इसको चाचक पर पहले दे दी है कि आज की तारीक में अहले सुन्त का एक ही नाम है तो अलाम ल्हृत ही दून एक हें लेक बरेलवी को 1449 साल में किछ जाहिल ने कहा कि जी मिन्त दुसाइए फिरियल कि generate मि आपके यहां कि आपकी बात हम माने या पिरान पीर की बात माने या तो आप पिराने पीर से ज्यादा बले हो गया या तो पिराने पीर आप यूत्रे की नुक के नीचे आगे हैं दो में से एक बात हो सकती है यह बताई है कि अगर आप पूछेंगे तो भाई मैं 1994 में पैडा हुआ था मेरा नाम अफ्टू खाने में यूपी अलाबाद में रहता हूं लेकिन अगर आप हमारी बाई जो जमात है उसकी बुनियाद ने लेकिए पूरा आराम से उन्हें गोलने लिए उसकी बुनियाद की है यह अहले सुन्ना तो एले अधीस मतलब उस्वास मतलब किया है तरकार बड़े तीरोस्त जमीर फर्मान का मतलब क्या है वह हमारे समझ मायागा ना वहमारे लाग के वली है ना आपने तो उनको उस्तागीर और यह सब नहीं मानते हैं तो फिरका तो होई जाएगा एले अधीस ना अल्ला के नभी ने फर्माया जामे तिरमीजी की हदीस है अधीस नमबर 171 कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे एक फिरका होगा जन्नत में तो एले इस इस माने में भाई आटोमेटिक फिरका हो जाएगा भाई हम तो फिरकाए नाजिया ही है आपकी दोनों बाते आपस में भाई टक्रा रही है आपके नजदीक एहले हदीस अलग है एहले सुन्नत अलग है है ना नहीं जो हम आप से पूछने पहले बता तो दीजिए यानि कि जो अलग के नजदीक मेरे भाई बातिल साबित हो गई अलग के नजदीक ने पेशन गई की थी जामित तिर्मीजी की वही हदीस किताब फितर में कि एक गिखरो हमेशा हक पे रहेगा अलग की तरफ से उसको मदद आती रहेगी और तमाम मौदित इन ने फरमाया है इस गिरों से मुराद एहले हदीसए अगर एहले हदीस भाई नहीं है तो हम नहीं जानते कौन है को अल्लक के नभी क्या करें एक ऐन्हीरों वहमेशा हाग पर नहीं च्पित तोपवा आप को सबसի लेगे भाई हमने सब पला है तभी बात कर रहे हैं आपने क्या पला है आप उसके साथ से बात कीजिए तो वही तो हम कहे रहे हैं मेरे प्यारे भाई की एले हडीश आप प्रिका आई अभी तो आप बरेल्वी ओ क्या आप काईट को देख लीजिए उनके आमाल को देख लीजिए बरेल्वी जो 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 काम करते हैं वो ना तो अल्ला के नभी ने किया ना कभी साहबा ने किया अब आप मेरी बात को इत्मिनाज सिद्दम सुनिए ठीक आपने अपनी जबान से एक बात कबूल की जो अल्हम्दुल्ला हम मानते हैं जो मेरे भाई जन्नत में जाएगा वो अल्ला के नभी और जो हमारे प्यारे भाई साहबा एकराम थे उनके तरीके पर अमल करेगा यान तो ऐसे नाम नहीं बताया क्या वो बर्यल्वी होगा देय वंद्द होंगो नहीं उन्होंने जो बहुत थिखात की उसको बताया आज के दिन जिस तरीके पे मैं और मेरे सहाबा है उस तरीके पे जो चलेगा वो काम्याब होगा तो अब इसके उपर उसूल के उपर नात्रे हैं आज कल के भाई जो भाई ये बरेलवी भाई उनको नात्ते हैं तीजा, चलिसा, शती, चिल्ला, खुंडे, बर्सी, ग्यारवी, बारवी, एद मिलाद, भाराफाद, शबे मिराज ये अल्ला के नभी ने और अल्ला के नभी के प्यारे सहाबा ने कभी नहीं मनाया लेकिन वो मेरे बाई काम आज हमारे बरेलवी भाई उसको दीन समझ के कर र काम करता है वो इमान से खारिज हो जाएगा ग्यारत अभान आप रे तो आपको हमसे तुबा करने के लिए तयार के यह था यि विर्षी तुरत मेरे बाई, मुस्ताहप मेरे बात तो मेरे प्यारे है कौनती उसूल है पड़े उसके बहुत किजिए नहीं हमको उसूल के बहुत करना है ऐसा कौनती उसूल है जो काम अपने उसूल के उसको मेरे वह दीन बना दिया करते शूल होसा हुआ है ऑफना हो या आपकुरान पूजे है कि मेरे वह डिया आपके बात सब्सक्राइब। दोनों अफजल हैं मेरे बाई मां करता है कि कुफर सवाल आपने कर गिया एक सब्सक्रा आता है वो अबू बाई वो सहाबी से पूछता है अबू हुरेरा रज्विल्लाह से जा सिर्फ हमारे लिए कुरान ही काफी नहीं है हम हदीस पे क्यों अमल करें तो वो सहाबी फर्माते हैं कि हम एले हदीस हैं कुरान को भी मानते हैं हदीस को भी मानते हैं यह सवाल आपने करके पूछ लिया जवाद देजिए जवाद देजिए बाई को एक लोग बोलो आवाज साफ नहीं आ रही है ठीक है जवाद कॉल रहा है तो हमें बोलने ही पड़ेगा उनका लेक्शर म यहार बात क्या सुन रहे हैं वो जो बोलने है तो चवाद को भी म Strikes जवादर हो भी में प्रॉल्ड देजवाद को पार दिरा हो वो तो मेरे वे दुनिया का सवाल होगा है ना यह दिन का सवाल है अचाम कुरान है कि नमाज को कायम करो लेकिन कैसे कायम करें उसकी लिए हदीत पहने पना पढ़े गाए कोई कह Altern हमारे ले कारी Corinth काफी पहर टो पिर भू नमाज कैसे पढ़ेगा tebi 선alok ओए बाई ये बेकार के सवाल नहीं ये बेकार ये फर्जी सवाल करने वालों पर सहाबा एकराब मेरे भाई वह लालत फर्माते थे अच्छा मेरा जवाब ये डोनों अब अगजन है अब अगर ये गलत हो तो आप बताईए अरे आप भाग कहा रहे हैं बताईए ना अब आपकी दुम पे पहर पढ़ रहा है तो आप भाग रहे हैं तो भागते नहीं तो हमसे तौबा कराईए ना भाई अरे बाई आप ये बोल बच्चन मत दीजी बाई तौबा कराईए आपका जो इतियास हैं जानते आपके आला अजरत ने क्या-क्या फत्वे दिये हैं अभी मैं पढ़ना इस्टार्ट करूंगा तो बहुत भारी पढ़ जाएगा अरे तो मौला अली ने भाई तीजा चारीसवा कब किया अल्ला के नभी का अबुबकर रजी लाओ ताला अनुने अल्ला के नभी की पैदाई प्रिद मिलाद नभी कब मनाई अरे शमीर भाई मेरे सवाल का उनको जवाब तो देने दो हमानते हैं बताओ जरा एक दलील दे तो किसम अल्ला की खाके कह रहा हो आज बरेज़ी बने के तैयार हूं एक दलील दे दो कहां अदीज लिखी हैं यह कहां लिखाई यह कहां लिखाई यह मिलाद उसको कहते हैं कि आदमी लोग चंदा मांगे भिकारियों भी तरह एक नभी का बड़ी मनाएं और केक लाएं और केक को काटके कहें हैपी बर डे या रसूल अलह है तो उसको मिलाद कहते हैं अरे तो मिलाद को कौन से अधीमा आया है कि Allग के नभी ने कहा कि जाहाबा मेरी मिलाद मनाओ और बारा रब्ध अवल को तो पराइशी थाबित नहीं है आला अजज़्ट के नजजदीड तो बारा अवल अवल अल अल्ला अजरत परमाते हैं 12 रभी अवल को अल्ला के नदीश की वफात हुई थी वफात कदीन मनातों मिलाद मना के तोबा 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 अस्तर अप्ता गंदा चीदा अरे मिलाद किसको कहते हैं वो आकाओ मिलाद मनाने का सबूत दोना मैंने के किसम खा लिए मैं अगले साथ से मनाने के तयार हूँ कि अगरा थे रहा थे लो आगरा है। अन्तुम्कम्सादकीन अगर आफ तक के किसे मनाने के वहान विलाद किसे मनाए? है नहीं आत वबाननwe को हरे मिलाद को वहा हमी clinical में वहां तोबा जल्ड़त दो आचाइक वहां। चलो दलील दो अल्ला ने कब मनाई मिलाद को बदाई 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 मिलाद मेरे बदाई मिलाद मेरे बदाई मिलाद मेरे किसको कहते हैं बता दिया बार बार मैं नहीं बता अरे तो जो मिलाद में हो रहा है वही तो बताऊंगा, तुम्हारी अकल से बता दूँगा क्या मिलाद का माना? अरे अल्लाद ताला ने मिलाद कब मनाया नभी की भाई हमको बता दीजी ताकि हम भी मनाना शुरू करें काहे कि देर? अरे लुगत से आप दीन समझते हैं या इस्तलाद से दीन समझते हैं? आप क्या कादियानी हो गएं जो लुगवी दीन मनाते हैं? मिलाद का माना होता है खुशी मनाना, ये लुगवी माना है, और इस्तलाही माना ये है कि अल्ला के नभी की पैदाईश की खुशियां मनाना, अब इन दोनों मानों में से आप कौन से मानने में आप भी मनाते हो? अल्ला की नभी की पैदाईश की खुशियां मनाना, अब भागना नहीं, नाम इसका क्या है? ईद मिलाद नभी, आज से 20-25 साल पहले आम तोर पे लोग इसको कहते थे 12 वफात, लेकिन जब लोगों को पता चला कि इसका माना होता है 12 वफात, तो लोगों ने कह रहे हम तो मौ चेंज कर दिया, इसका नाम रख दिया, ईद मिलाद नभी, माज अल्ला ईद मना दिया, अल्ला के नभी दो इदे चोड़के गए, ईदुल फितर और ईदुल अज़ा, और तुम लोगों ने, जाहिलों ने, ईद मिलाद नभी, एक और इद बना दी, बिदती, इसको कहते है नभी की मिलाद की खुशियां सहाबा ने कैसे मनाई, चल बताओ, इद मिलाद नभी की बात कर रहा हूं, इद तुम कहां से ले क्या है, अच्छा ये बताओ, अगर ये एद है, तो इस एद मिलाद नभी की नमाज कहा होती है, अरे कैसे, अभी तो वो उसूल से बात कर रहे थे न, इनके हन्फी उसूल के हिसाब से, इद की नमाज परना वाजिब है, इनकी हन्फी शिका में लिखा हुआ है, कि इद की नमाज परना वाजिब है, और इनों ने इस्ता नाम दे दिया है, इद मिलाद नभी, तो बात कर रहे हैं आप गलत चीज़ को तावीर करके साबित करना चाहरे हैं वो मेरे साथ जिल नहीं चलेगा नभी की एद मिला दो नभी की नमाज आप कहां पाणने जाते हैं कौन सी इद गाह में पाणने जाते हैं पाणने साबिया है काम कीजिए उसूर से बात कर लीजे एक मिनिट आपके भाई बोलेंगे एक मिनिट हम जब हम बॉलेंगे तो वो नी बीच में कील काल करेंगे जब वह बोलेंगे तो हम नी बोलेंगे पर आीए है वो नहीं बोलें वो नहीं बोलेंगे हैं अब है कि अपने आपके शचाट होता है अब बोलिये में जो कह रहा हुआ उसको आप सुनिए एक मिनट आपके चलो होता है यह सवाल नहीं एक मिनट दोनों अफजल है एले सुनत एले अधिस के नजदीग अधिया जाए कि असा होती है चलिए आपको बहुत अच्छी चीज़ बताने जा रहे हैं आईसी इल्मी चीज़ बताने जा रहे हैं जो आपके आलिमों ने भी आपको नहीं बताया होगा जो कुरान है वो अल्ला का कलाम है और जो अल्ला के नभी की जो हदीस है वो भी अल्ला की तरफ से है क्योंकि अल्ला कुरान में फर्माता है मेरा नभी अपने दिशे कुछ नहीं कहता, वो उतना ही कहता है जो उसके अपर वही की जाती है यानि कि दोनों चीज़े अफजल हैं बराबर ना कोई कम ना कोई जादा अगर हम अल्ला की कुरान को उचा करेंगे तो अल्ला के नभी के हदीस को ऊचा करेंगे तो अल्ला के कलाम की तोहिन हो जाएगी तो ये जाहिल के अल्ला सवाल करना छोड़ दीजी